MA final paper seven philosophy of religion. मैं heeruferwani, associate professor, SPC Govt College Ajmer. Welcome बच्चों। पेपर सेवन्थ में हम धर्म का उद्गम और विकास पर चर्चा कर रहे थे। धर्म की अवस्थाएँ या धर्म की रूपों पर हम विचार विमर्श कर रहे थे। धर्म के दो रूप, सर्वात्मवाद और मानववाद, इस पर हम चर्चा कर चुके हैं। तीसरा रूप टोटमवाद है। टोटमवाद आदिम धर्म का एक मुख्य रूप माना जाता है। ये ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका और उत्तरी अमेरिका की कुछ जनजातियों में टोटमवाद पाया जाता है। ये जो जातियां हैं वो किसी पशु को या पेड़ को या पौधे को टोटम के रूप में मानती हैं और इसका उनके जीवन में एक विशेष महत्व होता था। इस टोटम को एक पवित्र मानकर उसका सम्मान किया जाता था। हर जनजाति का अपना एक टोटम होता था जो उसके सभी सदस्यों में धार्मिक और सामाजिक एकता स्थापित करता था। कोई पशु किसी जनजाति, किसी भी जनजाति का टोटम होता था तो उस पशु के साथ उस जनजाति के पूर्वजों का एक संबंध जोड़ा जाता था और ये माना जाता था कि उस टोटम के कारण ही वो जनजाति जो है आज तक जीवित और सुरक्षित है। और उस जनजाति का प्रत्येक सदस्य जो है अपनी रक्षा के लिए उस टोटम से सहायता की प्रार्थना करते थे। टोटम के रूप में स्वीकार करने के कारण ये जनजातियाँ जो हैं पशु की हत्या करना और उसके मांस का भक्षण करना वर्जित मानते थे। लेकिन साथ ही ये भी बात वहाँ देखी गई है कि कुछ खास अवसरों पर उस पशु की हत्या करके उसके मांस के प्रसाद के रूप में सभी को बांटा जाता था और ये विश्वास किया जाता था कि इससे उस जनजाति के सदस्यों में टोटेम की एक शक्ति उत्पन्न हो जाएगी।
ठीक है? तो इस तरह से टोटम किसी पशु, किसी पेड़ या किसी पौधे या किसी चट्टान को एक शक्ति के रूप में माना जाता था। टोटमवाद वैसे तो देखा जाए तो मानववाद का ही एक विशेष रूप प्रतीत होता है। हम पहले भी देख चुके हैं कि टोटम का संबंध किसी जनजाति के पूर्वजों के साथ जोड़ा जाता था और उस टोटम की पूजा पूर्वजों की पूजा के साथ भी जुड़ी हुई थी। तो टोटम को अपने पूर्वजों का एक भौतिक प्रतीक मान करके उस जनजाति के सभी सदस्य जो हैं उसकी पूजा करते थे। अब टोटम की पूजा के लिए भी विद्वान में कुछ मतभेद पाया जाता है। कुछ कहते हैं कि शक्ति तथा पूर्वजों के प्रतीक रूप में टोटम की पूजा की जाती है। कुछ कहते हैं कि टोटम की पूजा नहीं की जाती है, उसे केवल एक पवित्र और सम्माननीय वस्तु माना जाता है। हाँ, जैसा कि प्रिंगल पैटिसन ने कहा है कि टोटम की पूजा का निषेध किया जाना चाहिए। वे कहते हैं कि इस आदिम धर्म में मानव रूपी उस ईश्वर का विचार ही नहीं है जिसकी पूजा की जाती है और जिसे भेंट चढ़ाया जाता है। तो इस अर्थ में टोटम कोई देवता नहीं है, इसलिए टोटम को पूजा का विषय बताना एक गलत धारणा होगी। अब जनजाति के सदस्यों के लिए टोटम की मूर्ति उनकी सामाजिक एकता का प्रतीक है और टोटम उसमें जो संवेग उत्पन्न करता है उसी को ध्यान में रखते हुए उसकी तुलना उस झंडे के साथ भी की जा सकती है जो किसी देश के सैनिक के लिए उसकी एकता का प्रतीक है और जिसके लिए वह अपने जीवन का भी बलिदान कर सकता है। परंतु हम जो है उसे प्राचीन या आधुनिक अर्थ में ईश्वर नहीं मान सकते हैं। तो इस तरह से टोटम को सम्मानित वस्तु मानते हुए भी उसे पूजा का विषय नहीं माना जाता, प्रिंगल पैटिसन ने ये कहा है। ठीक है। टोटमवाद के विषय में ये भी कहा जाता है कि धर्म का एक रूप होने के बाद भी ये सामाजिक व्यवस्था संबंधी एक विशेष सिद्धांत भी है। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि जनजाति के सभी सदस्य जो है टोटम को पवित्र और सम्माननीय वस्तु मानते थे और वे सब उन उन सब का एक संबंध जोड़ा जाता था और उनकी सामाजिक एकता का प्रतीक भी समझा जाता था। यानी एक ही टोटम के कारण जनजाति के सभी सदस्य जो हैं एक साथ साथ एक दूसरे के साथ में घनिष्ठ रूप से वो संबंधित रहते हैं। टोटेम उनकी सामाजिक एकता का सुदृढ़ आधार बन जाता था।
जैसे कोई विजातीय विवाह है या बहिर्विवाह है तो सामाजिक व्यवस्था का एक अनिवार्य नियम था और इस नियम के अनुसार जनजाति का प्रत्येक सदस्य जो है अपने लिए पत्नी का चुनाव किसी दूसरी जाति से ही करता था। अपनी जनजाति की किसी भी लड़की से विवाह करना उनके लिए वर्जित था। टोटमवाद संबंधी जो आदिम सामाजिक व्यवस्था है उसके नियम का पालन आज भी अनेक जातियों में हम देखते हैं। इस नियम के अतिरिक्त एक ही टोटम से संबंधित हर जनजाति द्वारा कुछ खास अवसरों पर सामाजिक भोग का भोज का भी आयोजन किया जाता था जिसके कारण उस जनजाति के सदस्यों में एक सामाजिक एकता भी बनी रहती थी। तो इस तरह से टोटमवाद जो है सामाजिक एकता का भी एक प्रतीक माना गया है। ये हुआ टोटमवाद। इस तरह से धर्म के जो विभिन्न रूप हैं उनमें ये तीन रूप जो हैं सर्वात्मवाद, मानववाद और टोटमवाद, ये प्रमुख हैं और आदिम कालीन धर्म के स्वरूप को स्पष्ट करते हैं। ठीक है, ओके, thank you.